दो आइडेंटिकल ट्रक्स हैं और दोनों दो इंक्लाइंड प्लेन्स में सिचुएटेड है। ड्राइवर ने ब्रेक नहीं दबाया तो क्या होगा? दोनों रोल डाउन करेगा, कुछ ऐसे। ये वाला ट्रक जो कि ज्यादा इंक्लिनेशन वाले सरफेस में है, इस वाले सरफेस में है, ये तेजी से रोल डाउन करेगा, बहुत फास्ट, और ये वाला ट्रक धीरे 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 नीचे उतरेगा। ऐसा क्यों होता है? और देखा जाए तो इन ट्रक्स को जो फोर्स अप्लाई कर रहा है, अगर इसका इंजन ऑफ है तो भी ये रोल डाउन करता है, तो जो फोर्स इसमें एक्ट करता है वो तो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो कि इसे नीचे की तरफ खींचता है। यहां भी ग्रेविटेशनल फोर्स इसे नीचे की तरफ खींचता है, तो फिर ये इस डायरेक्शन में क्यों मूव करता है? ये ट्रक इस डायरेक्शन में क्यों मूव किया? और साथ ही साथ आप देखेंगे कि अगर इंक्लिनेशन ज़्यादा होता है तो ट्रक ये बहुत तेज़ी से रोल डाउन करेगा, और साथ ही साथ ऐसे केसेस में जब इंक्लिनेशन ज़्यादा है तो ये ट्रक के पलटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसा क्यों होता है? चलिए इसी पे बात करते हैं आज। देखिए, अगर इस ट्रक की बात किया जाए तो इस पे जो फोर्स अप्लाई हो रहा है तो वो फोर्स नीचे की तरफ है, जिसे कि हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहेंगे। दोनों ही आइडेंटिकल ट्रक्स हैं, दोनों का मास सेम है, तो दोनों पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होगा नीचे की तरफ, दोनों सेम मैग्नीट्यूड का होगा। इसीलिए दोनों जो एरोज से रिप्रेजेंटेड फोर्सेस है, उन एरोज का लेंथ दोनों ही केस में सेम है। एरो का लेंथ इंडिकेट करता है कि फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना है, इस vector का मैग्नीट्यूड कितना है। अगर ये फोर्स ज़्यादा होगा तो ये एरो और ज़्यादा लंबा होगा। तो इसके लेंथ से, एरो के लेंथ से आप किसी भी vector के मैग्नीट्यूड के बारे में अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसका लेंथ ज़्यादा होगा तो उसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा, अगर इसका लेंथ कम तो उसका मैग्नीट्यूड कम। और साथ ही साथ एरो का डायरेक्शन हमें इंडिकेट कर रहा है कि ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये ग्रेविटेशनल फोर्स किस डायरेक्शन में एक्ट हो रहा है। ये बिल्कुल नीचे की तरफ एक्ट होता है। अब देखिए, ऐसे केसेस में क्या होता है कि ये जो फोर्स है, ये फोर्स दो पार्ट्स में स्प्लिट हो जाता है। एक होता है अलोंग द सरफेस, ये जो सरफेस है, जिस सरफेस पे ये रोल डाउन कर रहा है, इसके पैरेलली एक फोर्स होता है और इस पे परपेंडिकुलर एक फोर्स होता है। यहाँ पर एंगल 90 डिग्री का बनेगा और इसके साथ ये जो स्ट्रेट लाइन है, इसके साथ ये लाइन जो है ये पैरेलल होता है। अब जैसे कि हमने बात किया, एक फोर्स इसके अलोंग होगा कुछ ऐसे, और दूसरा फोर्स जो एक्ट करेगा वो इस लाइन के अलोंग होगा।
वही चीज़ यहाँ पर भी होगा, एक फोर्स होगा इस वाले सरफेस के साथ पैरेलल इस डायरेक्शन में और दूसरा फोर्स होगा इस वाले सरफेस पे परपेंडिकुलर, यहाँ 90 डिग्री बनता है। तो ये वाला फोर्स कुछ इस डायरेक्शन में और एक फोर्स जो है वो इस डायरेक्शन में होता है। यहाँ पर ध्यान दें, ये जो फोर्स है, दिस फोर्स, ये फोर्स क्या करता है, ये फोर्स इस ट्रक को इस डायरेक्शन में पुल करता है, जिसके कारण ट्रक जो है ये रोल डाउन करता है। और ये वाला जो फोर्स है, ये फोर्स क्या करता है, ट्रक को नीचे की तरफ सरफेस पे दबाता है, पुश करता है, जिसके कारण इस ट्रक का टायर थोड़ा दबता होगा, ये जो सरफेस है ये थोड़ा दबता होगा। यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट अगर रखते, इसके ऊपर अगर ट्रक रहे तो ये ऑब्जेक्ट जो है ये ऑब्जेक्ट दब जाएगा। इसका मतलब कि इस सरफेस के परपेंडिकुलर एक फोर्स ज़रूर एक्ट कर रहा है, जिसके कारण ये ट्रक नीचे की तरफ इस सरफेस के तरफ, इस सरफेस के तरफ दबता है। तो इस तरह से ये दो फोर्सेस यहाँ पर एक्ट करता है। ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, यही ग्रेविटेशनल फोर्स दो फोर्सेस, एक और दो, दो फोर्सेस में स्प्लिट हो जाता है। और यहाँ मज़ेदार बात यह है कि इन दोनों फोर्सेस के बीच का एंगल होता है 90 डिग्री का। अब ये जो दो फोर्सेस है, ये फोर्स और ये फोर्स, इन दोनों का मैग्नीट्यूड कितना होगा, इसे पता करने का भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है। वो ये है कि आपको एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। एक रेक्टेंगल ऐसा ड्रॉ करना है ताकि उसका एक साइड इस फोर्स के अलोंग हो और दूसरा साइड इस फोर्स के अलोंग हो, और साथ ही साथ उस रेक्टेंगल का डायगोनल हो इस वाला, ये वाला जो ओरिजिनल फोर्स है वो। तो ये कुछ रेक्टेंगल ऐसा बनेगा। ध्यान दे, ये वाला फोर्स जो है इस रेक्टेंगल के इस साइड के अलोंग है और ये वाला जो फोर्स है ये रेक्टेंगल के इस साइड के अलोंग है, दो एडजेसेंट साइड्स के अलोंग है। और साथ ही साथ ये जो मेन फोर्स है जो कि दो पार्ट्स में स्प्लिट किया, मेन फोर्स इस रेक्टेंगल का डायगोनल होता है। वही चीज़ यहाँ पर भी देख लेते हैं, ऐसा रेक्टेंगल बनेगा, ये फोर्स इस साइड के अलोंग और ये वाला फोर्स जो है इस वाले एडजेसेंट साइड के अलोंग होगा, और ये मेन फोर्स है जो ओरिजिनल फोर्स है जो कि दो पार्ट्स में स्प्लिट हुआ, ये इस रेक्टेंगल का डायगोनल होगा। अब क्या करना है, देखिए ये वाला जो फोर्स होगा इसका लेंथ जो है, दैट मीन मैग्नीट्यूड, इस वाले एरो का लेंथ जो कि इस फोर्स के मैग्नीट्यूड को इंडिकेट करेगा वो इस वाले साइड के लेंथ के बराबर होगा, और ये वाला जो फोर्स है ये इस वाले साइड के लेंथ के बराबर होगा। मतलब ये जो एरो होगा ये इसके लेंथ के बराबर होगा, कुछ ऐसे।
तो यहाँ से अब आप इस फोर्स का और इस फोर्स के मैग्नीट्यूड के बारे में एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक बार यही चीज़ यहाँ पर भी कर लेते हैं। ये वाला जो फोर्स है जो कि इसे खींच के नीचे की तरफ इस डायरेक्शन में ले जा रहा है, उस फोर्स का लेंथ जो है या फिर कहें मैग्नीट्यूड जो है वो इस एरो के लेंथ से रिप्रेजेंटेड होगा और ये वाला जो फोर्स है इस एरो के लेंथ से उसका मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेड होगा। एक छोटा सा एनिमेशन से आप इस चीज़ को समझ ले कि कैसे ये वाला फोर्स जो है और ये वाला फोर्स, ये दोनों फोर्सेस कैसे इंक्लिनेशन के साथ वेरी करता है। तो ये रहा वो सिचुएशन। ये ट्रक जो है एक लोअर इंक्लिनेशन में है, मतलब एक कम inclined plane में है, इसका इंक्लिनेशन कम है, तो सिचुएशन ऐसा बना। ये जो एरो है इसका लेंथ देखिए अभी छोटा है और ये जो एरो है इसका लेंथ रिलेटिवली काफ़ी बड़ा है। मतलब ऐसा सिचुएशन में इस ट्रक को इस डायरेक्शन में खींच के ले जाने वाला फोर्स जो है ये छोटा है और इस ट्रक को इस सरफेस पे, ये वाला जो प्लेन है इस सरफेस पे दबाने वाला जो फोर्स है ये फोर्स काफ़ी ज़्यादा है। अब क्या करते हैं हम लोग इंक्लिनेशन को थोड़ा चेंज करते हैं, देखिए क्या होगा। इंक्लिनेशन को हमने थोड़ा चेंज कर दिया, हमने इंक्लिनेशन को बढ़ा दिया। इससे क्या हुआ, देखिए ध्यान दें, ये ग्रेविटेशनल फोर्स जो है ये उतना ही रह गया है। इससे हुआ यही कि ये वाला फोर्स जो कि इस ट्रक को इस inclined plane के अलोंग खींच के ले जाएगा, वो फोर्स जो है उसका मैग्नीट्यूड बढ़ गया। ये एरो जो है थोड़ा लंबा हो गया और ये वाला एरो जो है ये थोड़ा सा छोटा हो गया। इसका मतलब इसे नीचे की तरफ दबाने वाला फोर्स जो है ये छोटा हो गया। चलिए थोड़ा और बढ़ा देते हैं इंक्लिनेशन को। सिचुएशन देखें क्या हुआ, ये वाला एरो और ज़्यादा बड़ा हो गया, मतलब ट्रक और तेज़ी से नीचे की तरफ आएगा और ट्रक को इस सरफेस पे दबाने वाला जो फोर्स है ये फोर्स छोटा हो गया। इसीलिए, इसीलिए देखिए जब इंक्लिनेशन कम होता है उस समय क्या है, देखिए ये फोर्स जो है रिलेटिवली छोटा होता है। इसके कारण ये ट्रक जो है ये धीरे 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 रोल डाउन करता है। लेकिन जब ये इंक्लिनेशन बढ़ जाता है तो उस समय ये वाला फोर्स जो है इसका मैग्नीट्यूड थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए ये ट्रक जो है थोड़ा ज़्यादा तेज़ी से नीचे की तरफ उतरता है। वहीं पर ऐसे सिचुएशन में देखें इंक्लिनेशन और ज़्यादा बढ़ा है तो ये फोर्स जो है इसका मैग्नीट्यूड और ज़्यादा बढ़ा है, इसीलिए ये बहुत बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऐसे सिचुएशन में ये नीचे की तरफ उतरेगा। अब इस वाले पिंक कलर से रिप्रेजेंटेड जो एरो है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये एरो रिलेटिवली बड़ा है, यहाँ उससे थोड़ा छोटा है और यहाँ काफ़ी छोटा हो गया। मतलब इंक्लिनेशन बढ़ाते साथ ये वाला जो फोर्स है जो कि इसे नीचे की तरफ दबाता है, सरफेस पे दबाता है इस ट्रक को, उसका मैग्नीट्यूड देखें कम होते हुए जा रहा है।
इसका मतलब यही है कि जितना ज़्यादा आप इंक्लिनेशन को बढ़ाएंगे, ट्रक को रोड के साथ दबाए रखने वाला फोर्स जो है वो फोर्स कम हो जाता है। इसीलिए ऐसे सिचुएशन में जब इंक्लिनेशन बहुत ज़्यादा होता है तो थोड़ा मोड़ा छोटा मोटा गड्ढा भी अगर रहे तो इसमें टकरा के ये ट्रक जो है ये पलट सकता है। क्यों पलट सकता है? क्योंकि उसे रोड के तरफ दबाए रखने वाला जो फोर्स है वही फोर्स छोटा पड़ जाता है, जिसके कारण बहुत आसानी से ये ट्रक जो है ये पलट सकता है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमने क्या किया यहाँ पर, जो एक मेन फोर्स उसे हमने दो पार्ट में स्प्लिट किया, इस केस में भी, इस केस में भी, इस केस में भी। इसे कहा जाता है resolving a vector into its two perpendicular components. मतलब ये ओरिजिनल फोर्स है और ये दोनों इसका कंपोनेंट्स है, और कैसा कंपोनेंट्स है, ये परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ, इसीलिए resolving a vector into its two perpendicular components इसे कहा जाता है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात कि देखिए ये जो फोर्स है, येलो कलर से रिप्रेजेंटेड जो एरो है, जो कि ग्रेविटेशनल फोर्स है, यही दो पार्ट्स में स्प्लिट किया और ये दो फोर्सेस, ये और ये फोर्सेस बना। इसका मतलब अगर ये स्प्लिट कर जाता है, येलो कलर से रिप्रेजेंटेड जो एरो है, अगर यही स्प्लिट करके दो पार्ट में, अ, डिस्ट्रीब्यूटेड होता है या दो पार्ट में रिजॉल्व होता है, तो इसका मतलब ये येलो कलर का जो फोर्स है ये अब नॉन एग्जिस्टेंट हो गया, इसका कोई अस्तित्व नहीं है, क्योंकि यही दो पार्ट्स में स्प्लिट कर गया। तो जब आप हायर स्टैंडर्ड्स में, वैसे तो स्टैंडर्ड नाइन्थ में है आप अभी, तो इस स्टैंडर्ड में इस तरह के सिचुएशन के साथ आप डील नहीं करेंगे। जब इलेवेंथ में आप जाएंगे तब इस तरह के सिचुएशंस के साथ आपको डील करना होगा। वैसे केसेस में जो ओरिजिनल फोर्स है उसे आपको कंसीडर ही नहीं करना है। जब आप एक फोर्स को दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में तोड़ देंगे तो ओरिजिनल फोर्स जो है उसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं रहेगा, क्योंकि वही टूटा दो पार्ट्स में। अब सिर्फ इन दोनों फोर्सेस का असर जो इस ट्रक पे होगा वही आपको समझना है। ओरिजिनल फोर्स यहाँ से गायब हो जाएगा, उसका कोई भी असर नहीं रहेगा, क्योंकि वही दो अलग-अलग डायरेक्शंस में असर डाल रहा है। तो उसी के बदले में हम उसके दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को ड्रॉ करते हैं, जिसका कि रियल इफेक्ट होता है इस ट्रक में। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब अगले वीडियो का लिंक जो है वो आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा, वहाँ क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो कि है force and laws of motion, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आई होप कि अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।